नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंग खना हुमियोपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथियों लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशे में शब्द के विशे में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साब अलर्जी हो गई यह अलर्जी हो गई वो अलर्जी हो गई ऐसे अलर्जी हो गई वैसी हो गई इस चीज से हो गई उस चीज से हो गई तमाम लेकिन अलर्जी वर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इसके निप्टें कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं allergy होती क्या है allergy साथियों आपका जो body होता है उसका एक defensive system होता है immune system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hypersensitive हो जाता है तो जब आपका external को infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cause करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थिति उत्पन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आपसे milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके का milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है अलर्जिन के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें साथियों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है बाड़ी में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच के जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहाँ एक बहुत time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह की allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो नेशल एलर्जी है तो चीकों का symptom हा गया अगर आपके अड़ी के रिया है तो इस्किर में आपके बल जा गैँए अगर आपके मच्छर के काटने से आपके अलर्जी हो जाती ही तो उस तरह की लाली होगा तो भारी घाओ बन गया भारी वह स्केल different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस यहाँ आपको जानकारी होनी चाहिए यहाँ एक बहुत life-threatening serious condition, medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहाँ condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहाँ life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भी होश हो जाते हैं आपका BP भी लोग हो जाता है आपको pain बहुत बढ़ जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को अबश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता ज़्यादा पहचानते हैं उतना ज़्यादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यहाँ पहचान लेते हैं के रूप में विविन, विविन जिस तरे का ऐलर्जेन उस तरे का मनिफेस्टेशन उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए डाइगनोसिस के लिए डॉक्टर IgE का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE test चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क छमता जो सरीर की है यही आपका antibody बना के आपको सही करने वाली चीज को कश्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं अगर साथियों आपको milk से allergy है या आपके बच्चे को milk से allergy है तो उसको ठीक करने की हुम्योपेथी में बहुत कारगर दबाएं हैं हम साथियों आपको बताएंगे इस allergy को ठीक करने के दस कारगर हुम्योपेथी दबाएं बस बात यही है कि आप इस बात का वस दिहान रखें कोई भी दवा जैसे हमने कहा कि इसमें लाइफ थ्रेटिंग कंडिशन भी एनाफाइल एक्सिस की अलर्जी के साथ इन्वाल्व रहती है इसलिए कोई भी दवा भी ना किसल्ची किसक से पूछे ना लीजिएगा पता नहीं कि दवा का क्या मिनिफेस्टेशन हो और आपको क्या वहाँ नुकसान पहुचाए पताते हैं साथियों आपको ऐलर्जी को ठीक करने की कुछ कारकर होमियोपेठिक दवाएं सबसे पहली दवा जिस से मिल्क अलर्जी का या एग अलर्जी का ईलाज शुरू करना चाहिए उसको भी मिल्क अलर्जी है उसको टुबर कुलीनम 1-Yem की एक खुराग देदें हफ़ते में किवल एक खुराग च्छै मुईने में हम कहें एक खुराग दे दे उसके दस दिन बाद आप सल्फर की एक खुराग दे दे आप देखेंगे कि आपके बच्चे को मिल्क अलर्जी में बहुत फाइदा हो गया उसको मिल्क या मिल्क के प्राड़क्स से जो अलर्जी हो रही वहाँ खतम हो गई जब आपने टूबर कुलीनम दी उसके दस दिन बाद आपने सलफर की खुराग दी उसके दो दिन बाद आप नैटरम कार्ब वो निकम दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार दे दें यहाँ जो तीन दवाएं हैं यहाँ आपके बच्चे को मिल्क यलर्जी की समस्या से काफी हद तक निकाल देंगी या यहों कहें पुरी तरह खतम कर देंगी हम फिर से लिपीट करते हैं साथियों सबसे पहले अगर मिल्क यलर्जी आपको यापके बच्चे को है तो आप टूबर कुलीनम की वन एम की एक खुराग दे दें उसके दस दिन बाद आप सलफर वन एम की तीन खुराग पचपच मिट के फासले पर दे दें और उसके दो दिन बाद से आप नैटरम कार्ब 200 दो दो बून दिन में तीन बार एक हफ़ते तक दे दें आप देखेंगे आपके बच्चे को दूद पीने के बाद जित्ती भी मिल्क यलर्जी होती ही वाग खतम हो गई साथ में आप एथूजा साइनेपियम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं एथूजा बहुत अच्छी दबा है जब आपका बच्चा दूद पीता उसको उल्टी हो जाती हो वामिटिंग हो जाती हो उस कंडिशन में एथूजा भी बहुत अच्छी दबा है यहाद अबा लेकर भी आप स्वासला प्राप्त कर सकते हैं यदि आपको या आपके बच्चे को मिलक अलर्जी हो और साथ में उसको वामिटिंग हो रही हो और पानी ऐसी लेटिन हो रही हो उसके पेट का भी डिरेंडमेंट हो तो आप पलसेटिला को भी जो सकते हैं पलसेटिला नाइगरा 30 पावर में दू-दूबून दिन में 3 बाल ले सकते हैं अगर साथ में आपके वामिटिंग और स्टूल पानी ऐसा हो रहा है और मरीश को बिलकुल प्यास नहीं लग रही तो आप पलसेटिला को भी जो सकते हैं यहाँ दवाएं मिलके आपको मिलक अलर्जी से बाहर कर देंगी इसकी 99.9% संभाब ना है यह दवाएं थी आपके अलर्जी के विशह में अगर आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94.915.786.370 पर अपनी क्वरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोष जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको अलर्जीज में फाइदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्हे लोगों को सब्सक्राइब परने के लिए प्रेडित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथियों इती देर हमाएं साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ वाद बहुत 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 है कि अजय रहा है झाल प्राइब बुल